स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel soft study पर। आज इस वीडियो में आपके लिए class twelfth history first chapter का एनसीईआरटी से सिलेक्टेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को लाया गया है। इस वीडियो के सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड हैं तथा वही क्वेश्चंस को लिया गया है जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो वीडियो को पूरा जरूर देखिए। हेडिंग है फर्स्ट चैप्टर का ईंट मनके तथा अस्थियाँ, हड़प्पा सभ्यता से जुड़ी ये चैप्टर है। तो इस चैप्टर के इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को हम लोग देखेंगे। और यदि आप इस वीडियो का ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो अगर आपको आंसर पता हो तो मेरे साथ ही कमेंट में आंसर को कमेंट करते चलिए, ताकि आपको पता चल सके कि आपकी तैयारी मतलब आप कितना पढ़ चुके हैं, कितना सक्सेस जा रहे हैं। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन था? आपके पास ऑप्शंस हैं मोहनजोदड़ो, कालीबंगा, लोथल और रंगपुर। तो क्या होगा इसका राइट आंसर? हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मोहनजोदड़ो जो था वो हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर था। और मोहनजोदड़ो जो हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व माना गया है। और रेडियो कार्बन के द्वारा सी फोर्टीन के द्वारा इसका जो है पता लगाया जाता है, जिससे कि किसी भी चीज़ का एज का मतलब पता लगाया जाता है। और हड़प्पा सभ्यता के बारे में जानिए कुछ। हड़प्पा सभ्यता का नामकरण हड़प्पा नामक स्थान जहां यह संस्कृति पहली बार खोजी गई थी उसी के नाम पर किया गया है। ये भी क्वेश्चंस आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं और इस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आपको याद रखने हैं। और हड़प्पा संस्कृति के दो प्रसिद्ध केंद्र हड़प्पा और मोहनजोदड़ो हैं, ये भी आपको इंपॉर्टेंट है, याद रखने हैं। और ये जुड़वा जुड़वा राजधानी भी आपको पूछी जाती है, तो आपका आंसर यही होगा कि हड़प्पा और मोहनजोदड़ो जो थे वो जुड़वा राजधानी थी। और हड़प्पा सभ्यता की जो खोज हुई थी उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में, तो किनके किनके नेतृत्व में हुई थी? तो दयाराम साहनी, रखल दास बनर्जी और सर जॉन मार्शल के नेतृत्व में हुई थी। ये भी आपको याद रखने हैं, आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये सब क्वेश्चन आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? आपके पास ऑप्शंस हैं सिंधु, ब्यास, सतलज या रावी। तो क्या होगा इसका राइट आंसर? तो देखिए जो हड़प्पा नदी है, अगर आपको पता है तो कमेंट कीजिए। हड़प्पा जो नदी है वो option number D the right answer, Ravi नदी के किनारे स्थित है। और नीचे जो मैंने लिस्ट बना कर दे दिया हूँ कि कौन सी जो कौन सा जगह किस नदी पर स्थित है, तो आपको ये भी याद रखना है, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। और यही मतलब बहुत से जगह हैं हड़प्पा सभ्यता में आते हैं, लेकिन जो चार इंपॉर्टेंट हमें लगा उसका मैंने लिस्ट बना दिया। तो देखिए हड़प्पा जो है रावी नदी के किनारे स्थित है, मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के, लोथल जो है भोगवा और कालीबंगा जो है वो घग्गर नदी के किनारे स्थित है। तो ये सब आपको याद रखना है, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता थी? है, आपके पास ऑप्शन है पूर्व पाषाण युग, नव पाषाण युग, लौह युग या कांस्य युग। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, हड़प्पा सभ्यता जो है वो कांस्य युग की सभ्यता है। तो ये भी आपको याद रखने हैं, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि इस चैनल पे आपको सभी जो है लॉन्ग शॉर्ट सभी तरह के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का जो है वो प्रैक्टिस कराया जाएगा। एग्जाम में जो क्वेश्चंस आते हैं वो वही सब के टर्म पे आपको प्रैक्टिस कराया जाएगा। हड़प्पा सभ्यता कांस्य युग की सभ्यता है, तो ये सब आपको याद रखने हैं और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हड़प्पा सभ्यता का नगर था, तो आपके पास ऑप्शंस हैं दो स्तरीय, तीन स्तरीय, एक स्तरीय, इनमें से सभी। तो क्या होगा इसका राइट आंसर? फोर का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, हड़प्पा सभ्यता का नगर था, दो स्तरीय नगर था। तो ये भी आपको याद रखने हैं। और फिर आपका है कि हड़प्पा सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी, जिसकी मतलब एक नगरीय मतलब ये मत समझिए, इसका मतलब हुआ कि दो स्तरीय सभ्यता थी, मतलब एक नगरीय सभ्यता थी, मतलब नगर की सभ्यता थी। इसकी प्रमुख विशेषता इसकी नगर निर्माण योजना है। तो ये, ये भी आपको याद रखने हैं। ये सब क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं टू मार्क्स में। हड़प्पा सभ्यता की बस्तियों दो भागों में विभाजित थी, एक, एक का नाम था दुर्ग और दूसरे का नाम था निचला शहर। ये भी आपको याद रखने हैं, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। हड़प्पा की वस्तुओं, हड़प्पा की बस्तियों की खुदाई की, ऑप्शन ए है सर जॉन मार्शल, बी है सर विलियम जोन्स, सी है मार्टिन, मार्टिमर ही और डी है ए और सी दोनों। तो क्या होगा इसका राइट आंसर? तो इसका right answer option number D होगा। हड़प्पा बस्तियों की खुदाई जो थी वो सर जॉन मार्शल और मार्टिमर दोनों ने की, मतलब की थी। तो आपका ऑप्शन जो है वो, और हड़प्पा सभ्यता जो थी वो की, की बस्तियां जो थी वो कितने भागों में बटी हुई थी? तो दो भागों में बटी हुई थी, दुर्ग और निचला शहर। तो ये भी आपको याद रखने हैं, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो ये सब क्वेश्चंस आप याद रखिएगा, आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है, लोथल स्थित है, आपके पास ऑप्शंस हैं गुजरात में, पश्चिम बंगाल में, राजस्थान में या पंजाब में। तो इसका क्या होगा राइट आंसर? तो इसका राइट आंसर है आपको याद रखने हैं, लोथल जो है वो गुजरात में स्थित है। और लोथल कहाँ स्थित है? तो गुजरात में स्थित है, याद रखना है आपको। लोथल गुजरात के अहमदाबाद जिले में स्थित है। और अभी आप ऊपर के क्वेश्चन नंबर सात टू में आपको बताया गया था नदी के बारे में, तो नदी जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, तो याद रखना है आपको। लोथल किस नदी के किनारे स्थित थी? तो भोगवा नदी के किनारे स्थित थी। और हड़प्पा किस नदी के? तो रावी नदी। मोहनजोदड़ो पता है तो लिखिए नीचे, मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे स्थित है? सिंधु नदी, याद रखना है। कालीबंगन घग्गर नदी, ये सब आपको याद रखना है, अभी मैंने ऊपर पढ़ाया है, इसको बताया है, तो ये सब आप याद रखिएगा। कालीबंगन स्थित था, आपके पास ऑप्शन है सिंध में, पंजाब में, राजस्थान में या बंगाल में। तो जो कालीबंगन जो शहर था वो कहाँ स्थित था? तो आप बताइए पहले, कालीबंगन किस नदी के तट पर स्थित था? हाँ जी बिल्कुल सही है, घग्गर नदी के तट पर स्थित है। ये सब आपको याद रखना है। और पूछा है कालीबंगन स्थित था, आपके पास ऑप्शन दिया गया है, बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। इसका जो राइट आंसर होगा सेवन का ऑप्शन नंबर सी, राजस्थान में, राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में स्थित था। ये भी आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सिंधु घाटी सभ्यता में हल का प्रमाण कहाँ से मिला है? हल जो चलाने वाला होता है उसका प्रमाण कहाँ से मिला है? आपके पास ऑप्शंस हैं हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, रोपड़ या कालीबंगन। तो क्या होगा इसका राइट आंसर? एट का जो राइट आंसर होगा option number D, Kalibangan. Sindhu सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता में हल का प्रमाण कहाँ से मिला है? तो कालीबंगन से मिला है। और आपको ये भी याद रखने हैं कि हड़प्पा सभ्यता को ही सिंधु घाटी सभ्यता जो है वो कहा गया था। तो क्यों कहा गया था? क्योंकि हड़प्पा संस्कृति की सिंधु नदी की घाटी में फैले होने के कारण सिंधु घाटी की सभ्यता भी कहते हैं। ये भी आपको याद रखना है, आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये सब क्वेश्चन को आपको याद रखने हैं। फिर देखिए हर सिंधु घाटी की सभ्यता में हल के प्रमाण कालीबंगन से मिले हैं, तो ये सब भी आपको याद रखने हैं। और कालीबंगन किस नदी के तट पर है? तो घग्गर नदी के तट पर है। ये सब आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा पक्का। भारतीय उपमहाद्वीप की पहली सभ्यता का विकास हुआ। आपके पास ऑप्शंस हैं गोदावरी के मैदान में, गंगा के मैदान में, सिंधु के मैदान में, महानदी के मैदान में। तो क्या होगा इसका राइट आंसर? नाइन का भारतीय उपमहाद्वीप की पहली सभ्यता का विकास हुआ। तो अभी हम लोग किस चैप्टर के बारे में पढ़ रहे हैं? हड़प्पा सभ्यता के बारे में। तो जो भारतीय उपमहाद्वीप की पहली सभ्यता जो का विकास जो हुआ था वो सिंधु के मैदान में हुआ था। तो ये भी आपको याद रखना है, आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये इस टर्म को आपको याद रखना है। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि इस चैनल पे आपको सभी तरह के Objective प्रश्न और जो सिलेक्टेड क्वेश्चन जो हो गया शॉर्ट लॉन्ग सभी तरह के क्वेश्चन कराए जाएंगे, फुल्ली कराए जाएंगे, तो आपको सब्सक्राइब करना है। सिंधु घाटी निवासियों को किस धातु का ज्ञान नहीं था? तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, आप क्वेश्चंस बैंक को खोल कर देखें। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, लोहा। सिंधु घाटी के निवासियों को लोहा का ज्ञान नहीं था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सिंधु घाटी सभ्यता में विशाल स्नानागार के अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए हैं? और स्नानागार क्या होता है? तो स्नानागार जो होता है वो एक आयताकार जलाशय है जो चारों ओर से एक गलियारे से घिरा हुआ है। जलाशय के तल तक जाने के लिए सीढ़ियाँ बनी थी। तो ये भी आपको याद रखने हैं। तो इसका क्या होगा राइट आंसर? स्नानागार के अवशेष कहाँ से मिले हैं? तो इलेवन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, मोहनजोदड़ो से। मोहनजोदड़ो किस नदी के तट पर स्थित है? तो याद रखने हैं आपको, ऊपर बताया भी गया है, बार बार नदी के बारे में बताने हैं, सिंध नदी के तट पर स्थित है, तो ये भी आपको याद रखने हैं। और जो था उस समय जो हड़प्पा सभ्यता में था मुख्य सिंचाई का जो स्रोत था वो नहरें एवं जलाशय, यही सब जो थे वो मुख्य सिंचाई के स्रोत थे, भी आपको याद रखने हैं। सिंधु सभ्यता को किस श्रेणी के अंतर्गत रखा गया है? तो ऑप्शन ए है ऐतिहासिक काल, अर्ध ऐतिहासिक काल, पूर्व ऐतिहासिक काल, इनमें से कोई नहीं। चलिए आप बताइए अभी सिंधु सभ्यता की खोज कब हुई थी? अभी आपको कमेंट करना है इस आंसर को जानने से पहले। हाँ जी सही जवाब उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में। किनके द्वारा? तो राय बहादुर दयाराम साहनी के द्वारा, तो याद रखिएगा। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अर्ध ऐतिहासिक काल।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सिंधु घाटी सभ्यता की जुड़वा राजधानी थी। आपको शुरू में ही सबसे पहले ही मैंने इस आंसर इस क्वेश्चन का आंसर बता दिया था। तो क्या होगा इसका right answer? Option number C, Harappa और मोहनजोदड़ो। याद रखने आपको। तो हड़प्पा किस नदी के? जी बिल्कुल रावी नदी। और मोहनजोदड़ो किस नदी के तट पर? तो सिंधु नदी के तट पर। ये सब याद रखिएगा। मोहनजोदड़ो किस भाषा का शब्द है? आपके पास ऑप्शन से है हिंदी, बी है सिंधी, सी है उर्दू और डी है फारसी। तो क्या होगा इसका राइट आंसर 14 का? पता है तो बताएँ। 14 का जो राइट आंसर होगा option number B Sindhi. Mohenjodaro Sindhi भाषा का शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हड़प्पा कहाँ पर स्थित है? अभी वर्तमान में हड़प्पा कहाँ पर स्थित है, यही पूछ रहा है आपसे क्वेश्चन। तो ये आपको जान लेना बहुत जरूरी है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पाकिस्तान में। कहाँ में हड़प्पा अभी? पाकिस्तान में। किस जिले में? पाकिस्तान का मोंटगोमरी जिला। ये भी आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न किस स्थल में खांचेदार खेत के प्रमाण मिले हैं? आपके पास ऑप्शंस हैं बनावली, लोथल, कालीबंगन, राखीगढ़ी। तो क्या होगा इसका राइट आंसर? तो जो इसका राइट आंसर होगा 16 का कालीबंगन। क्या होगा इसका राइट आंसर? तो option number C the right answer. 16 का क्या होगा? सी, कालीबंगन। तो कालीबंगन के जो उत-, उत्खननकर्ता जो थे वो बीबी लाल एवं बी के थापर की क-, कितने ईस्वी में के थे? तो 1953 में। तो ये भी आपको याद रखने हैं, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, और यदि आप इन सभी क्वेश्चंस का पीडीएफ पाना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी डाउनलोड कर सकते हैं या हमारे Telegram channel soft study Akash Kumar से भी डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हड़प्पा निवासी पूजा करते थे। आपके पास ऑप्शन है मातृ देवी का, वृक्ष आत्माओं का, पौराणिक का या इनमें से सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें सभी का। हड़प्पा निवासी जो लोग थे वो धरती को उर्वरता की देवी मानकर उसकी पूजा किया करते थे। तो ये भी आपको याद रखने हैं, ये क्वेश्चन भी 2 मार्क्स में पूछा जाता है, तो ये सब आपको याद रखने हैं। और उस समय जो था वो वृक्ष पूजा, शिव पूजा प्रचलन ये सब क्या था, मिलता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हड़प्पा टीले का उल्लेख सर्वप्रथम 1826 ईस्वी में किसने किया? और यही हड़प्पा किले टीले का जो उल्लेख था वो सर्वप्रथम किया गया था कब? तो 1826 ईस्वी में किनके द्वारा? तो आपके पास ऑप्शंस हैं Charles Masson, John Brunt Brunton, William Brunton, sir John Marshall. तो क्या होगा इसका राइट आंसर? 18 का जो होगा option number A, Charles Masson. याद रखने हैं आपको। क्वेश्चन नंबर 19 है जो हमारा, हड़प्पा सभ्यता में प्राप्त अवतल चक्की पर किस पुराविद ने प्रकाश डाला है? जो उस समय चक्की जो मिला था तो किस पुराविद ने प्रकाश डाला है? तो क्या 19 का जो राइट आंसर होगा option number B, Ernest Mackay, Ernest Mackay ने। याद रखिएगा, एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
इस वीडियो के सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। हड़प्पा की बस्तियों बस्तियों से 2000 से अधिक मोहरें पाई गई हैं, ये बनी होती थी। तो आपको बता दूं कि हड़प्पा सभ्यता की जो मोहरें बनी हुई थी वो एक सिलखेरी नामक पत्थर से बनी होती थी। तो इसका जो ऑप्शंस हैं आपके पास, लोहे की, चांदी की, फिरोजा पत्थर की या सिल्क सेल सेल खड़ी की। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, सेल खड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हड़प्पा वासियों द्वारा कृष्ट फसलें थीं। आपके पास ऑप्शंस हैं गेहूं और जौ ती या तिल, यौ मूंगफली और चावल, गेहूं चावल और गन्ना, गेहूं कपास और गन्ना। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, सिंधु सभ्यता की जो मुख्य फसल थी वो गेहूं और जौ थी, और सिंधु सभ्यता को ही हड़प्पा सभ्यता, मतलब हड़प्पा सभ्यता को ही सिंधु सभ्यता कहा जाता है, तो ये भी आपको बता दिया गया है। और हड़प्पा सभ्यता के जो निवासी थे वो कैसे निवासी थे, ये भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, तो आप याद रखिएगा हड़प्पा सभ्यता के निवासी जो थे वो शहरी थे। इस वीडियो में हम लोग पूरा अभी हड़प्पा सभ्यता के बारे में पूरा डिस्कस नहीं कर पाए हैं, क्योंकि इस वीडियो में मात्र 21 क्वेश्चन ही लिया गया है और इससे अभी इस वीडियो का पूरा जो है वो कंप्लीट नहीं हो पाया है। इस, इस जो टॉपिक का हड़प्पा सभ्यता का एक या दो वीडियो और आएगा, जिसमें आपको सभी तरह के जो क्या फसलें थीं, कौन से जानवर पाए जाते थे, मतलब ये सभी टर्म्स को आपको उसमें क्या कराया जाएगा, कंप्लीट कराया जाएगा। तो आप मतलब अगले वीडियो का भी इंतजार कीजिए, अगले वीडियो जो होगा वो भी आएगा और वो भी किस चैप्टर से आएगा, तो हड़प्पा सभ्यता पर ही आएगा, तो आपको इंतजार करने हैं। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो समझ में आई हो। अगर ये वीडियो आपको समझ में आई हो तो वीडियो को लाइक एवं अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, और यदि आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।